नमस्ते और एस्ट्रो मुद्रा चैनल में आपका स्वागत है इस नए वीडियो में आज हम बात करेंगे कन्या राशी के बारे में और आपको देंगे 30 मई 2023 के लिए राशिफल की पूरी जानकारी शुरू करने से पहले आज का सुविचार खुशी कोई बनीबनाई चीज नहीं है वह आपके अपने कारियों से आती है तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले प्यार और शादी के बारे में बात करते हैं कन्या राशी वालों आज का दिन आपके प्रेम जीवन में सकारात्मक उर्जा लेकर आएगा यदि आप एक प्रतिबध रिष्टे में हैं तो आप अपने साथी के साथ भावनात्मक संबंद और समझ में व्रिद्धी का अनुभव कर सकते हैं खुला और इमानदार संचार बंधनों को गहरा कर सकता है और सुरक्षा की भावना पैदा कर सकता है अविवाहित कन्या राशी के जातकों को किसी खास व्यक्ती से मिलने या आनंदाई रोमांटिक मुलाकात का अवसर मिल सकता है आज ज्यादा सोचने या अपने साथी की जरूरत से ज्यादा आलोचना करने से सावधान रहें आपकी पूर्ण तावादी प्रवृत्ती आपके रिष्टे में अनावशक तनाव पैदा कर सकती है अपने साथी की सराहना करना और स्वीकार करना याद रखे कि वे कौन है उनकी खामियों सहित नाइट पिकिंग से बचे और एक प्यार भरे और सहायक संबन को पोशित करने पर ध्यान दे अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं करियर और ग्रोथ की कन्या राशी वानों के लिए आज आपके करियर की संभावनाएं आशाजनत दिख रही है आपको अपनी कड़ी मेहंद और समर्पन के लिए पहचान मिल सकती है जिससे विकास और उन्नती के नए अवसर मिलेंगे सहकर्मी और वरिष्ट आपके काम के विस्तार और सावधानी पूर्वक द्रिष्टिकोन पर आपके ध्यान की सराहना करती है अपने कौशल का प्रदर्शन करने और चुनौती पूर्ण परियोजनाओं को लेने का यह एक अच्छा समय है सकारात्मक द्रिष्टिकोन के बावजूद अपने आपको कार्यों और जिम्मेदारियों के बोच से बचाने के लिए सतर्क रहें अपने स्वयन के कार्य के प्रती अत्यधिक आलोचनात्मक होने या अपनी भलाई की कीमत पर पूर्णता प्राप्त करने से बचे जरूरत पढ़ने पर ब्रेक ले और स्वस्थ कार्य जीवन संतुलन बनाए रखें पुत्कृष्टता के लिए प्रयास करें लेकिन अपने आप पर दया करना भी याद रखें आईए अब बात करते हैं आपकी आर्थिक स्थिती की आर्थिक रूप से यह दिन कन्या राशी के जातकों के लिए स्थिर्ता और सकारात्मक संभावनाएं लेकर आता है आई में वृध्धी या वित्तिय वृध्धी के संभावित अवसरों के साथ आप अपनी वित्तिय स्थिती में सुधार देख सकते हैं अपने वित्तिय लक्षों की समीक्षा करने और निवेश या बचट के संबंद में व्यावहारिक निर्णय लेने का यह एक अच्छा समय है। आपके जिम्मेदाराना रवईय के सकारात्मक परिणा मिलने की संभावना है। सकारात्मक द्रिष्टिकोन के बावजूद अपने वित्त को लेकर सतर्क रहना आवश्शक है। आवेगी खर्च या जोखिम भरा निवेश करने से बचें। अपने बजट पर टिके रहें और वित्तिय अनुशासन का अभ्यास करें। आपके रास्ते में आने वाले किसी भी नए वित्तिय अवसरों का सावधानी पूर्वक मूल्यांतन करें और सोच समझ कर निर्णैले। धैरिय और सावधानी से योजना बनाने से आपको वित्तिय स्थिर्ता बनाए रखने में मदद मिलेगी। आखिर में हम बात करते हैं आपकी सेहत और स्वास्थिकी। आपकी शारिरिक और मानसिक तंदुरूस्ती को आज बढ़ावा मिलेगा। आप उर्जा के स्तर में वृध्धी और समग्र जीवन शक्ती की भावना का अनुभव कर सकते हैं। नियमित व्यायाम में सनलगन होना, संतुलिद आहार बनाए रखना और स्वयं की देखभाल को प्रात्मिक्ता देना आपकी भलाई में योगदान देता है। अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देने और स्वस्थ आदते स्थापित करने के लिए यह एक अनुकूल समय है। अपने संकेतों को सुने और अपने आपको परियाप्त आराम और रिक्वरी दे। स्वदेख भाल और तनाव प्रबंधन की उपेक्षा न करें। ग्रेक लेना और विश्राम तक्नीकों का अभ्यास करना आपको इश्टतम स्वास्य बनाए रखने में मदद करेगा। अगली बार एक नए विडियो में। नमस्ते।